दादी आप चिंता मत करें, मैं आपको पाल लूँगा अरे बाबू तुम रोग क्यों रहे हो? अरे अंकल जी क्या बता हूँ आपको यह मेरी दादी है? दादी है तो दादी के लिए के कहा जा रहे हो? और रोग क्यों रहे हो? अरे अकल जी तर्चल बात या इकी तो निकल जाए आप एक काम नहीं करना है पस बैठ के आपको खाना है इतना नहीं है मेरे पास जो बैठा के आपको खिलाओ निकल जाए पापा अपने दादी घर से बाहर क्यों निकल दिया अब तु ज्यादा सवाल जबाब करेगा मुझसे चलिया के तु पढ़ाएगा अच्छा तो अब दादी को लेकर कहां जाओगे तुम काई भी रालूगा अगल जी फुट पाट पर सो लूगा लेकिन अपने दादी के साथ रहूगा चलो बेटा तुम चिंता मत करो तुम्हारे पापा को सबक मैं सिखाऊँगा ठीक अगल जी अरे आज भी मुझे लेट हो गया कही मालिक डाटने न लगे मुझे अरे बाबू तुम दादी को लेकर कहां जा रहे हो अरे बाबू मुझे लगी रहा था कहीं मालिक दादी को घर से बाहर न निकाल दे और आज निकाली दिये तुम रुको मैं मालिक को समझाने की कोशिच करती हूँ उसको पढ़ाई करने के लिए भेजा साथ चला कहा गया वो अरे मालिक आप किसे खोज रहे हैं अरे कांता मेरा बेटा पता नि कहा चला गया अरे मालिक आपका बेटा आपका बेटा तो दादी साथ बाहर चला गया क्या दादी साथ बाहर चला गया एक दम पखल हो गया क्या हो आनद उसको पताता हूँ बच्चा उसको क्या बताओगे अब वो आपको साने वाला नहीं है ये बाबा क्या बोल रहे हैं पता नी मुझे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है बच्चा जब तुम अपने मा को घर से बाहर निकाल रहे थे तब उनके साथ एह हुआ बाबा एक बच्चा अपने दादी को लेकर भतक रहा है उसको रहा दिखाई ये ठीक है बच्चा मैं कुछ करता हूँ तो रुको बच्चा मुझे तुमारी सारी कहानी पता है क्या तुम अपने दादी के लिए पने पापा को छोड़ दोगे नहीं बाबा यह तो सबस्या है ना में दादी को छोड़ सकता हूं तब दादी खुले कर अपने पापास दूर कहां जा रहे हो पापा ने दादी घर से बाहर रिकल दिया था तो वे क्या करता ये कहां बठकती है अच्छा चलो तुम्हारे पापा सुबख सिखाते हैं तुम बस मरने की एक्टिंग करो ठीक है बाबा तुम्हारा बच्चा इसलिए वापस नहीं है सकता क्योंकि बाबा ये क्या हुआ मेरे बेटे को बाबा कुछ भी करिये मेरे बेटे को जिंदा कर दिये आप तो बहुत चमतकारी हैं बेटा इस बच्चे की आखी रिखवाई सेही थी कि तुम इसके दादी को पने पास रख अरे आप लोग इधर क्या कर रहे हो घर चलो मालीक मैं आज काम पे नहीं आ पाऊंगे मेरा बेटा की नएफ हो गया मैं साब के साथ थाने पे जा रही हूँ झाल